सीज़न का पहला और सबसे आसान सा निमोने की रेसिपी लेकर आई हूँ। नमस्कार मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, मेरी वीडियो देखने के बाद ही व्यस्त होंगे। तो सबसे पहले लेंगे मिक्सर जार, उसमें डालेंगे अदरक, 10 से 15 लहसुन की कलियाँ, 5 से 6 हरी मिर्च और धनिया की पत्ती जो है वो रफली चॉप करके। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ कम से कम 150 ग्राम के करीब में मटर। मतलब जितनी फैमिली हो आपकी उसकी क्वांटिटी और बढ़ा दीजिए। तो फिर अब इसके बाद इसमें साबुत जीरा, और मेरे पास साबुत धनिया नहीं था इसलिए मैंने धनिया का पाउडर इसमें ऐड कर दिया। साबुत धनिया हो तो उसे डाल दीजिए। अब इसे थोड़ा सा दरदरा सा पीस लीजिए। पीसने के बाद इस अंदर मैंने क्या किया, आधी कटोरी के करीब मटर ले लिया है और गोभी, एक गोभी को मैंने कट कर लिया, बहुत बड़े बड़े पीसेस में कट किए, छोटे पीसेस नहीं किए। तीन टमाटर लिया, टमाटर को रफली चॉप कर लेंगे। और मैं एक बार और आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट करिए। तो टमाटर भी हमारा हो चुका है कट, और इससे आसान निमोने की रेसिपी आपको अभी तक तो किसी ने भी नहीं बताई होगी। तो अब क्या करूँगी, जो मैंने पेस्ट बना के रखा था उसे निकाल लूँगी एक कटोरी में। कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे, तेल को धुआंधार गर्म होने देंगे। उसके बाद सारी गोभियों को डाल के इसमें ना हम कर लेते हैं इसको फ्राई। तो फ्राई करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो अभी गोभी हमारा हो रहा है फ्राई, लगभग हमारा गोभी फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। वैसे बहुत सारे झमेले के साथ निमोना नहीं, अब इतना सिंपल nimona की रेसिपी है ये कि एक बार अगर आप बनाएंगे तो बार-बार इसी तरीके से बनाने का मन करेगा। और टेस्ट तो इतना ज़्यादा अमेजिंग है कि क्या ही बताऊं मैं। अब जीरे और हींग का इसी कढ़ाई में मैंने तड़का लगा दिया है, क्योंकि हींग के बिना तो निमोना का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है ना। अब उसके बाद जो हमने प्यूरी बना के रखी थी उसे इसमें डाल देंगे। थोड़ी देर इसकी भुनाई सुनाई करने के बाद हम थोड़ा कढ़ाई में पकड़ रहा है लेकिन मीडियम फ्लेम पे इसकी भुनाई करेंगे। तो थोड़ी देर भुनाई करने के बाद मैंने इसमें हल्दी डाल दिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें इसी स्टेज पे नमक डाल देंगे और इसी में डाल देंगे एक बड़े चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद इसकी भुनाई करेंगे। पाँच से छः मिनट तक इसकी भुनाई करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि इसका कलर हो गया है थोड़ा सा चेंज। तो अब हम इसी स्टेज पे मटर डाल देंगे। जो हमने साबुत मटर रखा था वो हमने इसमें डाल दिया। टमाटर जो हमने कट करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल देंगे और इसे थोड़ी देर तक भुनने के बाद अब हम डाल ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। और अब खोल के इसमें मैं काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, आधी छोटी चम्मच। इसके बाद इसकी भुनाई अभी हम लगातार करते रहेंगे ढक ढक के। देख लीजिए ये अच्छी तरह से भुन चुका है, लेकिन अभी हम थोड़ी देर इसे और भुनेंगे। इसे बीच बीच में ढक ढक के पकाते रहिए और चलाते रहिए ताकि हमारा जो निमोना है वो अच्छी तरह से भुन जाए। तो अब देख लीजिए कि तेल ऊपर से ये छोड़ने लगा है हमारा निमोना, मतलब इसका मतलब ये है कि निमोना अच्छी तरह से भुना जा चुका है। तो फिर भी अभी हम इसे थोड़ी सा और भुनेंगे।
और जितना आप निमोने को भुनेंगे ना मसाले को, उतना ज़्यादा टेस्टी हमारा निमोना बन के तैयार होगा। तो अब मैं इस स्टेज पे इसमें गोभी डाल देती हूँ। गोभी डाल के मैं थोड़ी देर और इसे भुनूँगी। और फिर आप लोग देख सकते हैं कितना टेस्टी दिख रहा है ना। अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। जितना आपको ग्रेवी चाहिए उतना इसमें आप पानी डाल दीजिए। तो मैंने एक गिलास के करीब में मतलब ढाई सौ ग्राम मैंने इसमें पानी डाल दिया है और हम हम इसे ढक देंगे। ढक के इसे पकाते रहेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसे खोल के चलाते रहेंगे। जब आपकी गोभी पक जाए तो उसे साइड कर दीजिए। यहाँ तेल गरम लिया है मैंने, उसमें जीरे का तड़का लगाया है, तेज पत्ता, लहसुन और हींग, क्योंकि तड़के के बिना निमोना बेकार है। और पता है अगर साबुत लहसुन की पत्तियाँ होना तो और मज़ेदार होने वाला है आपका निमोना, पर मेरे पास नहीं थी। और ऊपर से मैंने थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाली और जो तड़का मैंने बनाया था वो भी डाल दिया। आप देख लीजिए आप लोग कितना टेस्टी दिख रहा है, कितना मज़ेदार सा दिख रहा है। चावल के साथ खाइए या पूड़ी पराठे के साथ खाइए, पर बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा अमेजिंग ये रेसिपी लगने वाली है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी वीडियो में कोई भी कमी कहीं भी आपको दिखे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।